मुकेश अंबानी की बदौलत चमका था ये शेयर, अब नौ दिन से गिर रहा भाव। मुकेश अंबानी की कंपनी reliance इंडस्ट्रीज ने पिछले साल दिसंबर महीने में एक डील का ऐलान किया था। दरअसल reliance इंडस्ट्रीज की रिटेल कंपनी ने lotus chocolate में बहुमत हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की थी। इसके बाद lotus chocolate के शेयर में तेजी का जो सिलसिला शुरू हुआ लगातार दो महीने तक चला। हालांकि अब बीते कुछ दिनों से lotus chocolate का शेयर रेंग रहा है। 23 दिसंबर 2022 को lotus chocolate के शेयर ने छियानवे रुपए के स्तर से 9 फरवरी को चार सौ अस्सी रुपये पैंतालीस पैसे के रिकॉर्ड उच्च स्तर को टच किया। इसके बाद लगातार नौ कारोबारी दिन से यह शेयर गिर रहा है। इस अवधि में शेयर सैंतीस परसेंट गिर चुका है। बीएसई इंडेक्स पर फिलहाल शेयर का भाव लुढ़क कर दो सौ चौहत्तर दशमलव दो शून्य पर आ गया है। मार्केट कैप तीन सौ बावन करोड़ रुपए है। स्टॉक एक साल में दो सौ चौदह परसेंट और छह महीने में तिरानवे परसेंट का रिटर्न दे चुका है। बता दें कि दिसंबर में lotus chocolate में reliance रिटेल ने इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी के अधिग्रहण का ऐलान किया था। इसके बाद मुकेश अंबानी के नेतृत्व वाले समूह ने एक सौ पंद्रह रुपये पचास पैसे प्रति शेयर की निश्चित कीमत पर चॉकलेट निर्माता में अतिरिक्त 26 परसेंट हिस्सेदारी हासिल करने के लिए एक खुली पेशकश शुरू की है। कितने की थी डील? reliance इंडस्ट्रीज की FMCG firm Reliance consumer products limited RCPL ने lotus chocolate में इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी चौहत्तर रुपये करोड़ में हासिल की। reliance समूह की दो फर्में Reliance consumer products limited RCPL और Reliance retail ventures limited RRVL मिलकर खुले बाजार से lotus chocolate के अतिरिक्त तैंतीस दशमलव तीन आठ लाख शेयरों का अधिग्रहण करेंगी। आरसीपीएल एफएमसीजी ब्रांच है और आरआरवीएल की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। कैसे थे तिमाही नतीजे? चालू वित्त वर्ष की दिसंबर तिमाही में lotus chocolate ने तिहत्तर पैसे करोड़ का नेट लॉस दर्ज किया, जबकि शुद्ध बिक्री साल दर साल इकतालीस परसेंट घटकर तेरह रुपये सत्ताईस पैसे करोड़ रह गई।